जैसा कि सब भी जानते हैं कि आत से 1st में को जो वैक्सिनेशन लगने वाले हैं उसकी रेजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने वाली है फर्स्ट में से 18 अबव के एज के सभी लोग वैक्सिन्स लगवा सकते हैं और इसी के लिए सभी को रजिस्टर करने के लिए रिक्वेस्ट करते हुए कंगना रनौत ने सोशल मीडिया पर एक विडियो शेर किया जहाँ पर उन्होंने सभी को रजिस्टरेशन करने को तो काही साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि कैसे इस डिफिकल्ट टाइम पर लोगों को पॉजिटिव रहना चाहिए नहीं है क्योंकि जिन लोगों पर सच में आपता आई है वो बैटल फिल्ड में वो इससे जूच रहे हुए उनके पास हताश होने का वक्त नहीं है लेकिन जो लोग ओवर थिंक करें तो लेट में टेल्यू हर जेनरेशन कहीं न कहीं चाहिए वो तो आप क्यों समझते हैं क्या बहुत जादा स्पेशल है अब आदुनिक्ता की बढ़ गई है जनसंख्या इतनी जादा हो गई है कि जिस तरह से ट्रावल हो रहा है तो यह पीनाना पूरा विश्यों एकदम से इसके चपेटे में आ गया है और हमारी भारत की जनसंख्या व सब्सक्राइब करने हैं हमें अपनी मदद करनी चाहिए जिसमें के नंबर वन आप इस वाद का ध्यान रखिए कि आप संक्रमिक ना हो प्लीज खुद नंबर टू पिछले सादक देखे हम लोग कितने हताशते क्या होगा इस वैक्सिन का कुछ होगा भी कर नहीं लेकिन मैंने नामने कई सालों लग गए थे उनकी वैक्सिन आने में और हमारे पास डॉक्तर कह रहे हैं कि 99-98% लोग यह वैक्सिन अगर पहला शॉट भी ले लेते हैं तो उनको हॉस्पिटल में भरती करने की जूरत नहीं है वो घर पे ही उनको माइल सिंटम्स होते हैं और मैं आझ लेना चाहते थे ब कि मैने सब को ढर्रिवार्वालों के साथ अपने सारी स्टाफ के साथ अपने दोस्तों के साथ जाए हूँ आप मैं अईसा करियो प्रीज अपने प्रेजिस्टर कराईय और इस लडाई से अगर लड़दा है तो व्यक्तिगत तौर पे सब इसे अपनी अपनी लड़ाई समझ के और प्लीज अताश मत होईए जाहिए